Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ फिर से एक ऐसी हेयर रेमेडी शेयर करूंगी जो अगर आप एक एज बड़ी भी है तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। आगे कुछ और चीज़ें शेयर करूंगी तो प्लीज़ वीडियो को अच्छी तरह से वॉच करें। सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर बीट रूट। देखिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की बीट रूट ली है, ठीक है। बीट रूट न ही सिर्फ एक natural hair dye का काम करती है, बालों को एक नेचुरल कलर देती है, बल्कि बालों को थिक भी बनाती है। उसके साथ साथ बालों में ड्राइनेस नहीं आने देती, बालों को सिल्की शाइनी स्मूथ बनाती है। मैंने बीट रूट को अच्छी तरह से बिल्कुल ग्रेट कर लिया दोनों को। उसके बाद मैंने लिया है पानी। यहाँ पर प्लीज़ पीने के पानी का यूज़ करना है, हार्ड वाटर का यूज़ मत कीजिएगा बिल्कुल भी। मैंने यहाँ पर लगभग दो बड़े कप मतलब डेढ़ गिलास के जितना यहाँ पर पानी ऐड किया है। उसके बाद जो मैंने बीट रूट ग्रेट की थी उसे मैंने इसमें डाल दिया है। अब डालेंगे यहाँ पर हम मेथी दाना, जिसे हम कहते हैं फेनुग्रीक सीड्स, लगभग दो छोटे चम्मच मेथी दाना बालों को पहली बात तो थिकनेस देगा, दूसरी बात तो बालों में ड्राइनेस नहीं आने देगा, बालों को डीपली कंडीशनिंग करेगा। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच की जितनी कॉफ़ी पाउडर, जो भी कॉफ़ी हो आपके घरों में आप ले सकते हैं। कॉफ़ी भी एक natural hair dye का काम करने के साथ साथ बालों में थिकनेस देती है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कैफीन पाया जाता है। कैफीन से भरी जो भी चीज़ है वो हमारे बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। अब मैंने क्या किया, तीनों चीज़ें मिलाकर रख दी है गैस पर। गैस के फ्लेम को मैंने ऑन किया है। अब इसे हमें लगभग सात से आठ मिनट तक बहुत ही अच्छी तरह से बॉयल करना है, ठीक है। ये देखिए ये बिल्कुल बॉयल होके जब आधा हो जाए लगभग तो हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसे बिल्कुल किसी पतले कपड़े से अच्छी तरह से छान लेंगे। चाहे तो छन्नी की मदद से भी छान सकते हैं या कपड़े की मदद से, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे वैसे आप इसे बहुत ही अच्छी तरह से छान लें। काफ़ी अच्छी मात्रा में हमें एक बहुत ही प्यारा सा कलर का लिक्विड मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर ली है लोहे की कढ़ाई। लोहे का बर्तन लेना इम्पोर्टेंट है, प्लीज़ इस बात का ध्यान रखें। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हीना मतलब मेहंदी। जिन्हें हीना का कलर नहीं है उनको भी सॉल्यूशन मिलेगा, तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहें। अब हीना आप अपने बालों के लेंथ और वॉल्यूम के हिसाब से लेंगे, आपके बाल कितने सफ़ेद हैं उसके हिसाब से लेंगे। उसके बाद जो हमने पानी बनाया था इससे हम इसकी एक बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। देखिए जो पानी बच गया है इसे आप चाहें तो स्टोर करके रख सकते हैं या फिर चाहें तो अपने शैम्पू डालकर इसमें यूज़ कर सकते हैं या फिर ऐसे ही एज अ टोनर भी इसे आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे आपको लगे, या फिर दूसरी बार आप मेहंदी लगाएं तभी भी उसमें यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए, मेहंदी को रात भर भिगोने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगी। अगर और अच्छा रिजल्ट चाहिए तो 24 आवर्स तक रखें। उसके बाद अपने बालों में जहाँ जहाँ आपको सफ़ेद बाल है बिल्कुल छोटे छोटे सेक्शन करके एक थिक लेयर अच्छी तरह से लगा लें, शावर कैप पहन लें। ढाई से तीन घंटे, उससे भी थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे तो और बेटर है। उसके बाद सिर्फ नॉर्मल पानी से आपको अपने बालों को वॉश करना है, ठीक है। अब दूसरे या तीसरे दिन हम करेंगे दूसरा स्टेप। देखिए, जिन्हें वो जो हमने मेहंदी बनाई थी उसका कलर अगर आपको अच्छा लगा तो आप दूसरे स्टेप को छोड़ दें। अगर आपको काले बाल चाहिए, आपको जो मेहंदी का कलर है वो आपको पसंद नहीं है तो आप ये दूसरा स्टेप करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया एक छोटा कप दूध का, बॉइल्ड मिल्क लेना है, यहाँ पर रॉ मिल्क नहीं लेना है, ठीक है। हमें दूध की मलाई बिल्कुल भी नहीं चाहिए। एक छोटे कप दूध में दो कप आपको डालना है पानी। यहाँ पर भी आप पीने के पानी का यूज़ करेंगे, हार्ड वाटर का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और दोनों को बहुत ही अच्छी तरह से गर्म करेंगे, ठीक है। हमें यहाँ पर गर्म चाहिए, जो दूध और पानी हमने मिक्स किया है वो ठंडा नहीं चाहिए। अब यहाँ पर आपको लेना है यहाँ ग्लास का कोई बाउल या फिर प्लास्टिक का बाउल। यहाँ पर आपको लोहे की कढ़ाई की कोई ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पर इंडिगो पाउडर। देखिए, किसी भी अच्छी कंपनी का आप यहाँ पर इंडिगो पाउडर यूज़ कीजिए। कुछ लोगों को वन स्टेप से कलर नहीं मिलता है, मैंने ज़्यादा करके वन स्टेप प्रेफर करती हूँ, मुझे उसका कलर काफ़ी अच्छा लगता है, एक ब्राउनिश कलर मिलता है। पर कुछ लोग बोलते हैं नहीं तो आप टू स्टेप करके देखें इस तरह से। मैंने दूध और पानी दोनों को गर्म किया है अच्छी तरह से। अगर आपको दूध पसंद नहीं है, आपको बिल्कुल भी ब्लैक चाहिए तो आप दूध भी मत ऐड कीजिए, सिर्फ पानी गर्म कीजिए। दूध को आप स्किप कर दें, सिर्फ आप पानी को गर्म करें और इंडिगो को अच्छी तरह से बिल्कुल ढक कर रखें। आप इंडिगो कितना लेंगे, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, बस जहाँ जहाँ आपको रेडिश बाल हो रहे हैं जड़ों में वहाँ पर आप इसे लगाएं। देखिए, मैंने यहाँ पर हीना वेदा का इंडिगो यूज़ किया है। अब क्या करेंगे, मैंने थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया है। अब जो हमने दूध और पानी बनाया था उससे हम एक इंडिगो की स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। बहुत थिक आपको पेस्ट यहाँ पर नहीं बनानी है, हल्की सी इस तरह से पतली पेस्ट चाहिए। जैसे मैंने कहा, आप चाहें तो दूध को स्किप कर दें।
बिल्कुल काले बाल चाहिए तो, और सिर्फ और सिर्फ पानी लें, पीने का पानी लें, उसे अच्छी तरह से गर्म करें और उससे आप इंडिगो की पेस्ट बना लें। उसके बाद आप इस इसकी एक इस तरह स्मूथ पेस्ट बनाने के बाद कोई भी आठ से दस ड्रॉप एसेंशियल ऑयल के डालें। मैंने दो तरह के एसेंशियल ऑयल यहाँ पर लगभग सात सात ड्रॉप ऐड किए हैं। एसेंशियल ऑयल से एक तो क्या होगा कि बालों में ड्राइनेस नहीं आएगी, दूसरा तो जो इंडिगो की स्मेल किसी किसी को प्रॉब्लम देती है वो स्मेल नहीं आएगी बिल्कुल भी, ठीक है। और हमारे बाल बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे। इंडिगो कोई भी केमिकल नहीं है, पर हाँ बालों को ड्राई करता है, ये बात सच है। इसलिए मैं थोड़ा मैंने थोड़ा सा इसमें दूध ऐड किया है, जैसे बालों में ड्राइनेस नहीं आए। अगर आप सिर्फ पानी डालते हैं तो हो सकता है हल्की ड्राइनेस आए बालों में। पर हमने जो पहले मेहंदी बनाई थी उसमें हमने बीटरूट और मेथी दाना डाला था, जो दोनों ही बालों को ड्राई होने से रोकते हैं, इसीलिए ज़्यादा ड्राई नहीं होंगे। उसके बाद इसे आप ढककर लगभग आठ से दस मिनट तक छोड़ दें, उससे ज़्यादा छोड़ने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। देखिए ये इंडिगो का कलर बिल्कुल अच्छी तरह से रिलीज़ हो चुका है। अब आप क्या करेंगे, जड़ों में सिर्फ जहाँ जहाँ आपके बाल ज़्यादा सफ़ेद है सिर्फ वहाँ पर आप इंडिगो लगाएं, अच्छी तरह से लगा लें, ठीक है। शावर कैप अभी भी आपको बिल्कुल ज़रूर से ज़रूर पहननी है। उसके बाद लगभग ढाई से दो से ढाई घंटा ज़रूर रखें, ढाई घंटा नहीं तो तीन घंटा भी रख सकते हैं। और अच्छी रिज़ल्ट के लिए सिर्फ नॉर्मल पानी से फिर से अपने बालों को वॉश करें। दूसरे दिन ऑयलिंग करके उसके बाद माइल्ड।